सावन के चौथे सोवार को बिहार के जहानाबाद में श्रावडी मेले के दोरान से धेश्वरनाथ मंदर में भगदर मच गई इसमें साथ कावडियों के दबने से मौत हो गई हाथसे में 12 से जादा लोग खायल है बराबर पहाड़ी परश्व धालू एक तरव से उतर और दूसरी तरव से चड़ रहे थे आप अधापी मचने पर विवस्था में लगे वॉलेंटियर्स लाठी भाजने लगे इससे भगदर मची और जान बचाने की कोशिश में श्व धालू भागने लगे और दब गए इस पूरे हाथसे को लेकर बहाब की मुख्यमंत्वी नितीश कुमार ने दुख जताया है उन्होंने कहा कि मृत्कों के परविवार को 44 लाग की मदद दी जाएगी मुख्यमंत्वी ने घायलों के बेहतव इलाज के भी निवदेश देएगे जो तुर घटना है जो भाग पूर्ण है इस तना बड़ा घटना आज तक नहीं हुआ है कि 35 साल से मृधायक है बेला गज में और हर साल आप जहनावाद के शांचद है इतनी बड़ी घटना हुई है आप इसमें किसे जिम्यवार मानते हैं इसनी बड़ी घटना को भी सित्या एक पजय क्या है देखिए तो जाच का भी सह है जब तक जाच से पूरा नहीं हो जाता है तो किसी आरोप परती आरोप लगाना अच्छी बात नहीं है जिला परसासन तो आपका बहुत टाइट रहे वहां बहुत अच्छा ब्यवस्ता भी किया था और जो जिला परसासन वह इसे दोसी नहीं माल लेगे जब तक इजाच का सामने मामला नहीं आजाए जिला परसासन से चाहते हैं कि आगे उस पर धियान रखे और दूसरी बात क जो लोग दोस्री हो उसको बख्षा भी नहीं मामला गया सब लाइन में लगे हुए तो फूल वाला जे सबसे उपर है ना ओ फूल वाला से बम कोई बात लेके जगडा होए कि हमारे दुकान के तरफ की जुक रहे हो तो यह भी कर अदमी होगा वह भी कर गया तो दुनों मे हो चपके मर गए कितना लोग घायल हो गए है फूल सबसे उपर जो फूल माली है ना ओ यह इसे किया था तो ही डंटा चलाय था उसी के बज़े से सारा ही सब होगा आव या परसासन कोई के वहां टाइट नहीं रास्ता में टाइट था लेकिन वहां वहां पर परसासन टाइ है shows अपके लेह prayer जो ही नहीं टा डूएंधिन सबस्ता के ए कितना नहीं पहां टाइट